नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पौरानिक लोग पर पांडू पुत्र अर्जुन तपस्या करने के लिए निलगिरी परवत पर चले गए। उस समय पांडवों पर अनेक मुसीब्तें पहले से ही आ चुकी थी और उन कठिन परिस्थितियों के कारण द्रौपदी बहुत चिंतित और व्यथित हो गई थी। अपने पती की अनुप श्रीकृष्ण के पास पहुची और उन्होंने श्रीकृष्ण से पूछा है प्रभु। आप तो अंतर्यामी हैं, आपको तो मेरे सभी कष्टों का ज्यान है। क्या कोई ऐसा उपाय है जिससे मेरे कष्टों का अन्त हो सके। श्रीकृष्ण ने मुस्कराते हुए उत्तर दिया। द्रौपदी, तुम्हारी इस समस्या का एक समाधान अवश्य है, लेकिन यह समाधान अत्यंत ही कठिन है, परंतु अगर तुम जानना ही चाहती हो तो सुनू। एक समय पार्वती जी ने भी भगवान शिव से यही प्रश्न किया था, और तब शिवजी ने उन्हे करवा चौथ वरत का विधान बताया था। इस वरत को विधिपूर्वक करने से स्त्रियों के सभी कष्ट समाप्थ हो जाते हैं, और उनके पती की दीरगायू और स्वस्थ जीवन की कामना पूरी होती है। द्रौपदी बोली प्रभु इस मनोकामना पूर्ती करने वाले कर करवा चौथ वरत की जानकारी मुझे भी दीजिये और उसकी कथा कहिए। तब श्री कृष्ट ने एक पल सोचने के बाद मुस्कुरा कर कहा, कि द्रौपदी दुख सुख जो सांसारिक माना जाता है, प्राणी उसमें सदा ही लिप्त रहता है। मैं तुम्हें इन सभी दुखों से मुक्ती दिलाने वाले अति उत्तम करवा चौथ वरत की कथा सुनाता हूँ, इसे ध्यान से सुनू। इस प्रकार से श्री कृष्ट ने करवा चौथ की कथा सुनानी आरंध की। प्राचीन समय की बात है, एक नगर में एक व्रिद साहुकार और उसका परिवार रहा करता था। साहुकार और उसकी पतनी के साथ पुत्र तथा एक पुत्री थी साहुकार की पुत्री का नाम वीरावती था वीरावती सभी भाईयों और माता पिता की अत्यन्थी लाडली थी साहुकार के सातों बेटे अपनी बहन से उम्र में बड़े थे जिस कारण उनका विवाह हो चुका था और अभी साहुकार की पुत्री का विवाह होना बाकी था सातों भाई अपनी बेहन से इतना अधिक प्रेम करते थे कि वे पहले उसे खाना खिलाते और बाद में स्वय भोजन किया करते थे इसी प्रकार समय बीता और उनकी बहन का विवाह एक सुयोग्यवर के साथ संपन्न हो गया विवाह के बाद पहली बार जब वीरावती अपने ससुराल से माय के आई तो उस समय करवा चौत का व्रत आया और वीरावती ने अपने पती की लंबी आयू के लिए अपनी भाभियों के साथ इस व्रत को रखने का निश्चय किया इस प्रकार से कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथी को साहुकार की सभी बहु पत्नी और बहन ने पूरी सच्ची श्रधा भाव से करवा चौत का व्रत रखा विरावती ने भी व्रत रखा लेकिन जैसे जैसे दिन बीटता गया उसे भूक और प्यास से अत्यधिक कष्ट होने लगा और वह बहुत व्याकुल हो गई लेकिन चूंकी इस व्रत में चंद्रमा को अर्ध्य दे कर ही भोजन करना संभव होता है इसलिए उसे चंद्रमा निकलने की प्रतीक्षा करनी पड़ रही थी शाम को जब सातो भाई अपना व्यापार व्यवसाय बंद कर घर आए तो देखा उनकी बहन धूक से बहुत व्याकुल हो रही है सभी भाई खाना खाने बैठे और अपनी बहन से भी खाने का आग्राय करने लगे लेकिन बहन ने बताया कि उसका भी आज करवा चौथ का निर्जल व्रत है और वह खाना सिर्फ चंद्रमा को देखकर उसे अर्ग्य देकर ही खा सकती है चौँकि चंद्रमा अभी तक नहीं निकला है इसलिए वह भूख प्यास से व्याकुल हो रही है विरावती के साथो भाई अपनी बहन को इस प्रकार भूख और प्यास से तडपता देख नहीं सके तभी सबसे छोटे भाई को अपनी बहन की हालत देखकर बहुत दुख हुआ इसलिए उसने एक तरकीब निकाली उसने पीपल के पेड़ पर जाकर एक दीपक जलाया और उसे चलनी की ओट में रख दिया यह दीपक दूर से देखने पर ऐसा लग रहा था कि मानो चतूर्थी का चांद उदित हो गया है इसके बाद भाई अपनी बहन को बताता है कि बहन चांद निकलाया है तुम उसे अरग्य देने के बाद भोजन कर सकती हो साहुकार की बेटी अपनी भाभियों से कहने लगी भाभी चांद निकलाया है चलो आप लोग भी अर्थ देकर भोजन कर लो यह सुनकर विरावती की भाभियां बोली बाईसा ये तो आपका चांद निकला है हमारा चांद निकलने में अभी समय है बेहन खुशी के मारे सीधियों पर चड़कर चांद को अर्ग्य दे दीती है और अर्ग्य देकर खाना खाने बैठ जाती है वह पहला टुकडा मुह में डालती है तो उसे छिंक आ जाती है दूसरा टुकडा डालती है तो उसमें बाल निकलाता है और जैसे ही तीसरा टुकडा मुह में डालने की कोशिश करती है तो उसके ससुराल से बुलावा आ गया कि पती बीमार है जैसी भी हालत में हो तुरंट ससुराल पहुँचे मायके से विरावती को विदा करने के लिए जब उसकी माँ उसके बकसे से कपड़े निकालने लगी तो बार-बार काले और सफेद कपड़े निकलने लगे यह सब देख कर उसकी मा बहुत परिशान होने लगी विरावती की मा यह सब देख खबरा कर बोली बेटा रास्ते में जो भी छोटा बड़ा मिले तो सब की पैर छूती जाना और जब कोई सदा सुहागन होने का आशिरवाद दे तो अपने पल्ले में गांठ बांध लेना ऐसा करने से तुझे अखंड सौभाग्य की प्राप्ती होगी विर्वती बोली खीक है मा और सब को प्रणाम करके वो अपने ससुराल को चल दी जो भी रास्ते में मिलता गया वो रास्ते में सब के पैर छूती गई लेकिन किसी ने भी उसे सदा सुहागन होने का आशिरवाद नहीं दिया सब ने उसे यही आशिरवाद दिया की खुश रहो जीती रहो ऐसे ही चलते चलते वीरावती अपने ससुराल पहुँच गई ससुराल के आंगन में उसकी छोटी ननद खेल रही थी जब वीरावती ने उसके पाव छुए तो उसने उसे आशिरवाद दिया सदा सौभाग्यवती रहो उत्रवती रहो और यह सुनते ही वीरावती ने अपने पल्ले में गांठ बांध ली वीरावती जब अंदर गई तो देखा उसके पती का शव रखा है और उसको अंतिन संसकार के लिए ले जाने की तयारी हो रही है वीरावती पर तो मानो दुखों का पहाड तूट पड़ा हो वो अपने पती की मृत्यू का दुख बरदाश नहीं कर पा रही थी जैसे ही सब लोग उसके पती को शमशान घर ले जाने लगे तो वो रोती हुई बोली मैं इन्हें कहीं नहीं जाने दूंगी मैं भी इनके साथ में चलूंगी बहुत समझाने पर भी जब वह नहीं मानी तो सब लोग कहने लगी कि इससे भी साथ में शमशान घाट ले चलो और इस तरह वो सब के साथ शमशान चली गई जब अंतिन संसकार का समय हुआ तो वो बोली में इन्हें नहीं जलाने दूंगी सब लोग बोलने लगे पहले तो पती को खा गई अब उसकी मिट्टी भी खराब कर रही है यह सब सुन कर भी वीरावती नहीं मानी और अपने पती को लेकर बैठ गई उसने अपने पती की मृत्यों को अस्विकार कर दिया और उसे जीवित करने के लिए प्रतिज्या कर ली ठक हार के सबने निर्ने लिया कि इसे यहीं रहने दो इसके लिए एक जोपडी डलवा दो अब तो विरावती अपने पती को लेकर उसी जोपडी में रहने लगी इसी तरह समय बीत रहा था विरावती रोज अपने पती की साफ सफाई करती और उसके पास बैठी रहती भोजन पानी के लिए दिन में दो बार उसकी छोटी ननत खाना देने आती थी वह पूरे एक साल तक अपने पती के शव के पास बैठी रही और उसकी देखभाल करती रही विरावती अपने पती के शव के उपर उगने वाली सुई नुमा घास को एकत्रित करती जाती थी विरावती पूरे साल चौथ का व्रत करती, चांद को अर्गे देती और जब चौथ माता आती तो उनसे अपना सुहाग मांगती सभी चौथ माता उससे यह कहती की जब हमसे बड़ी चौथ माता आए तब उनसे अपने पती के प्राण मांगना साल भर में एक एक करके सभी चौथ आई और सभी यह कहकर चली गई जब अश्विनमास की चौथी आई तो वो बोली पुतरी तुझसे कार्तिक की बड़ी चौथ माता नाराज हैं और वही तेरा सुहाग लोटाएंगी जब वो आए तो तुझ उनके पैर मत छोड़ना और कहना की माता मुझे सुहागन होने का वर्दान दो तभी आपके पैर छोड़ूंगी और तुम माता को देने के लिए पहले से ही सोलह श्रिंगार का सारा सामान तयार करके रख लेना जब कार्तिक की बड़ी करवा चौत का वर्द आया तो उसने पहले से ही अपनी छोटी ननक से सोलह श्रिंगार का सुहाग का सामान मंगवा कर रख लिया जब सास को यह पता चला तो वो बोली पागल हो गई है जो पती के मारने के बाद भी सुहाग का सामान मंग रही है सास बोली जो मंग रही है दे दो साहुकार की बेटी ने निर्जला करवा चौथ का व्रत रखा चांद को अरग्य दिया और पूरे विधी विधान से पूजा करी जब चौथ माता प्रकट हुई तो वीरावती बोली है करवा माता मेरे पती को जीवन दान दो मुझे मेरे पती के प्रान लोटा दो और यह कहकर उसने माता के पैर पकड़ लिए विरावती बोली माता तुम बड़ी ही दयाबान हो माता तुम सब पर कृपा करती हो, ये मा मुझ अभागिन पर भी दया करो, मुझे मेरा सुहाग वापस कर दो करवा चौथ माता बोली तुने बहुत ही बड़ी भूल की है, बिना चांद को अरग्य दिये ही भोजन करने लगी, तुने व्रत को बीच में ही तोड़ दिया, तुझे मैं क्षमा नहीं करूंगी तु तो साथ भाईयों की प्यारी बहन है, तो सुहाग का तेरे लिए क्या काम है? वह बोली नहीं माता मुझसे भूल हो गई, मैं आपके पैर तब तक नहीं छोड़ूंगी जब तक आप मेरा सुहाग वापस नहीं करती विरावती ने एक-एक करके चौथ माता को सुहाग का सारा सामान चड़ा दिया विरावती को ऐसे रोते हुए देख कर चौथ माता को उस पर गया आ गई माता ने अपनी आँखों से काजल निकाला, आपने हाथ से मेहंदी निकली, माम से सिंदूर निकाला और उसे एक करवे में घोल कर छोटी उंगली से उसके पती पर छिड़क दिया ऐसा करते ही विरावती का पती श्री गनेश श्री गनेश कहता हुआ जीवित हो गया चौथ माता ने जाते जाते उसके घर पर लाक मार दी जिससे उसकी जोपडी महल में बदल गई जब छोटी ननत खाना लेकर आई तो उसने देखा की भावी की जोपडी की जगया महल खड़ा है वो ननत को देखते ही दोडी दोडी उसके पास आई और बोली देखो बाईसा आपका भाई वापस आ गया है घर जाओ और सासू जी से कहो गाजे बाजे के साथ हमें लेने आए छोटी ननत दोडी दोडी मा के पास गई और बोली मा भाई जिन्दा हो गया है मा बोली भावी के साथ साथ तेरा भी दिमाग खराब हो गया है वह बोली नहीं मा मैंने देखा है, सच में भाई जिन्दा हो गया है सास ससुर और सभी घर वाले गाजे बाजे के साथ अपने बेटे को लेने के लिए शम्शान घाट पहुँचे जब बहु सास के पैर छूने लगी, तो बोली माता जी देखो आपका बेटा वापस आ गया सास बोली बहु मैंने तो साल भर पहले इसे भेज दिया था, यह तो तेरे भाग्य से वापस आया है इस प्रकार से करवा माता की कृपा से वीर्वती को अपना सुहाग वापस मिल जाता है इस कथा के माध्यम से यह संदेश मिलता है कि करवा चौथ वरत पती की दीरगायू और पतनी के समरपन का प्रतीक है वीर्वती का धैर्य, समर्पन और त्याग उसे अंततह सफलता और सुख प्रदान करता है इस व्रत के पीछे यही मान्यता है कि जो स्त्री इसे सच्चे मन और श्रद्धा से करती है उसे अपने पती का साथ और दीरधायु प्राप्थ होती है करवा चौध के दिन विवाहित स्त्रीया प्रातर काल सूर्योदय से पहले उठकर स्नान करती है और शुद्ध वस्त्रधारन करती है इसके बाद वे सदा सुहागिन रहने की प्रार्थना करते हुए व्रत का संकल्प लेती है स्त्रिया पूरे दिन निर्जल और निराहार रहकर अपने पती की दीरघायू की कामना करती है और रात के समय चांद को अरग्य देकर वरत का पारण करती है इस प्रकार से करवा चौथ का वरत रखा जाता है हे चौथ माता जैसी कृपा आपने साहुकार की बेटी पर करी वैसी ही कृपा इस कहानी को कहते सुनते और हुंकार भरती सब पर करना, सब को अमर सुहाद देना करवा चौथ की कथा समाप्त हुई बोलिये मित्रों जै करवा माता की